हेलो एवरीवन तो लास्ट पार्ट की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि पैन को विज़िट करने के लिए पाई आई थी। ये तो उसे भी बता देता है कि क्या तुम्हें पता है, डैड ने मुझे अभी अभी बताया कि मेरी मॉम का उस पर्सन से अफेयर चल रहा था, जिसका पिछले दिनों मर्डर हुआ है। बेचारा बहुत ही दुखी होता है। वह ये सुन के पाई को इसके लिए बैड तो फील होता है। वो तो अब इसे तसल्ली देने के साथ साथ यही कहने आई थी कि मुझे तो यहाँ पे आंटी ने भेजा वो चाहती हैं कि थोंग और छौन की शादी पे तुम भी आओ। वो साथ ही साथ कार्ड भी लिए ही फिर रही थी। नेक्स्ट हमें फिर वेडिंग सेरेमनी का ही सीन दिखाया जाता है। बात तो बहुत ही अफसर दिख रही होती है कि काश ये शादी हो ही ना। अभी भी उसे उम्मीद थी कि कुछ तो ऐसा हो जाए कि थोंग शादी से इनकार कर दे। आंटी खौर जो कि एक साइड पे दुखी दुखी सी बैठी थी, अंकल उनके ज़ख्मों पे और ज़्यादा ही नमक छिड़कने के लिए आते हैं कि अब तो हम रिश्तेदार बनने वाले हैं। अगर लोग तुम्हें ऐसे देखेंगे तो क्या सोचेंगे? ज़रा सी तो स्माइल करो ना। वेल मॉम को तो अब ज़बरदस्ती के रिश्तों से कोई भी लगाव नहीं था। जो शेयर्स उनके नाम थे वो कभी भी उन्हें ना देती। पाई और फहा के आने पे ये साहब तो फिर वहाँ से खिसकने की करते हैं। पुरानी चीज़ों को देखते देखते अचानक ही डैड की तो एक पेज पे नज़र पड़ जाती है, जिसे देख के वो तो एकदम सरप्राइज़ रह जाते हैं। आखिर उसमें क्या लिखा था उसके बारे में बाद में ही पता चलेगा। पैन इधर शादी में आ चुका था, तभी उसे डैड कॉल करके पूछते हैं कि तुम कहाँ पे हो, मैंने अभी तुम्हें कुछ बताना था। पर वो तो कह देता है कि मैं तो थोंग की शादी में आया हूँ, बाद में बात करूँगा। चौन तो काफ़ी कॉन्फिडेंट लग रही थी कि आज तो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, मेरा रिवेंज पूरा होना। चलो शुक्र है कि इस बार थोंग ने मेरा साथ दिया था। डैड को भी अब शादी में ही दिखाया जाता है, पर गार्ड्स तो इनविटेशन कार्ड के बगैर उन्हें अंदर जाने ही नहीं दे रहे होते। ग्रूम एंड ब्राइड स्टेज पे आ चुके थे। तभी स्क्रीन पे तो थोंग और चौन के बीच हुई सारी बातें ही शो होने लगी थी, जिनमें इस मैडम ने खुद ही एतराफ़ जुर्म किया था कि उसने और उसके डैड ने ही मिलकर पैन की फैमिली के साथ क्या क्या किया। ये देख के सभी एकदम शौक ही रह जाते हैं। हमें अब पता चलता है कि थोंग तो जस्ट इसके साथ शादी करने का नाटक ही कर रहा था और कुछ नहीं। पैन और वो दोनों ही मिले हुए थे प्लान में। ये पुलिस लेके इन्हें अरेस्ट करवाने के लिए पहुंच जाता है। असल में अंकल ने ये जुर्म नहीं कि उसने अब बाकी सबके साथ क्या किया, ये भी था कि ना जिसके मर्डर का डैड पे इल्ज़ाम लगा था ना, वो भी इन्होंने ही कत्ल करवाया था। विटनेस और पुलिस के पास मौजूद ही होता है। अंकल तो यहाँ पे गन निकाल लेते हैं कि कोई भी मेरे पास ना आए अब यहाँ पे, वरना मैंने सबको गोली ही मार देनी है। सारे उन्हें शांत होने को बोलते हैं कि जो करतूत आपने की है उनकी सज़ा तो फिर आपको भुगतनी ही पड़ेगी ना, अब ये सारा नाटक क्यों? खैर वो जैसे ही कुछ धीमे पड़ते हैं ना, तभी चौन गन संभाल लेती है कि आज मैं तो पैन को मार के रहूँगी, इसने मुझे छोड़ के पाई को ही क्यों अपनाया। खैर उसे तो अब रिवेंज लेने का और मौका मिल ही गया था। वो शूट करती तो है, पर पैन को बचाने के चक्कर में डैडी आगे आ गए थे।
छौन के पापा उसे ये पागलपंती करने से रोकते हैं कि देखो ये सही नहीं है, पर ना इसी चक्कर में वो तो अपने डैड को ही गोली मार बैठती है, इनकी तो इधर ही डेथ हो जाती है। नेक्स्ट हमें हॉस्पिटल का ही सीन दिखाया जाता है। डैड को जब ब्लड देने की बारी आती है ना तो पैन का उनसे मैच ही नहीं करता, इवन के इसका मम्मी से भी मैच नहीं करता था। बचपन में मम्मी ने इसे बताया था कि इसका ब्लड ग्रुप बाबा के साथ है, पर ऐसा तो कुछ भी नहीं था। अब उनके झूठ का इसे पता चल चुका होता है, सो ये परेशान कि अगर सैन मेरे बाबा नहीं है तो फिर कौन है। पाई इसे इमोशनल होता देख के तसल्ली ही देने लगी थी, साथ में खुद भी रोने बैठ जाती है। अगले दिन फाइनली डैड को होश आ चुका था। सभी फिर उन्हें विजिट करने के लिए आ चुके थे। वेल पैन उनसे अकेले में बात करना चाहता था, सो ये लोग तो वहाँ से चले जाते हैं। अब ये उनसे पूछ लेता है कि मुझे पता है कि आप मेरे बायोलॉजिकल डैड नहीं हैं, तो क्या आप बता सकते हैं कि वो कौन थे? तो उन्हें बताना पड़ गया था कि नाई जो कि पिछले दिनों मरा है वो था तुम्हारा बाप। जब मुझे पता चला कि मैं तो कभी बाप बन ही नहीं सकता तो तुम्हारी मॉम कैसे प्रेग्नेंट हुई, तो उन्होंने बताया कि नाई जैसे घटिया शख्स ने उनका रेप किया था, लेकिन फिर भी मैंने तुम्हें इस दुनिया में लाने दी। वाकई में मुझे तुम्हें अपना बेटा बनाने में कोई भी एतराज़ नहीं था। फिर एक दिन जब मैंने तुम्हारी मॉम को नाई के साथ देखा ना, तो तब फिर से मुझे लगा कि शायद उनका अफेयर स्टार्ट हो चुका है। तभी मेरी और उसके बीच फाइट ही होती रहती थी। अभी सुबह ही सुबह मुझे ये भी सच का पता चल गया कि असल में वो तो तब नाई को मेरी और तुम्हारी लाइफ के बदले में कुछ मनी देने गई थी, क्योंकि उन्होंने उन्हें बहुत ही ज़्यादा ब्लैकमेल किया था। और देखो मैंने क्या समझ लिया, वो तो अच्छी थी, उन्हें गलत समझने का मुझे तो सारी ज़िंदगी ही गिल्ट रहेगा। पेरेंट तो उनकी बातें सुन के इमोशनल ही हो जाता है कि हालांकि मैं आपका बेटा नहीं था, फिर भी आपने मेरी खातिर अपनी ज़िंदगी को दाव पे लगाया। इवन कि मैं आपके साथ इतनी सारी बदतमीज़ियाँ करता रहा, पर नहीं, आपने मुझे कभी एहसास ही नहीं दिलवाया कि मैं आपका बेटा नहीं हूँ। हमेशा ही मेरे आगे चुप कर जाते। मैं तो ये आपका एहसान सारी ज़िंदगी नहीं चुका सकता। वेल डैड उसे ये बातें करने से मना करते हैं कि मैंने कभी तुम्हें पराया समझा ही नहीं, तुम मेरे बेटे हो, आइंदा ऐसा कुछ मत कहना। छॉन तो फिर पैन के लव में अब बिल्कुल ही पागल हो चुकी थी। ये लोग आज उसे विज़िट करने आए थे। मम्मी और पापा तो इनके साथ होने से बहुत ही ज़्यादा खुश थे। ये पाई को रात को खाने पे इनवाइट करता है। तब इसे आंटी पिन की कॉल आ जाती है कि ग्रैंडपा के पुराने घर पहुंचो, मैंने तुमसे कोई ज़रूरी बात करनी है। सो उनसे मिलने के बाद ही इसने अब इसके पास जाने का सोच लिया था। आगे आके उसे पता चलता है कि किसी ने ग्रैंडपा का हाउस बाय करके उसके नाम करवा दिया। अब वो कौन था आंटी नहीं बताती कि उसने खुद मुझे तुम्हें बताने से मना किया था, सो मैं ये प्रॉमिस कैसे तोड़ सकती हूँ ना। पाई पैन की बताई जगह पे आ चुकी थी। वहाँ पे हर मोड़ के साथ उसे एक पेज मिलता है और साथ ही साथ रेड रोजेस भी थे। अब अपनी डिफरेंट फ़ोटोज़ भी देख के ना ये तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है और साथ ही साथ इसे ये भी लगने लगता है कि शायद आज फिर पैन मुझे शादी के लिए प्रपोज़ करने वाला है, बट नहीं, उसने इसे खुद को भूल जाने का ही कह दिया था कि अब हम कभी भी नहीं मिलेंगे।
ये बेचारी अपसेट हो जाती है कि क्यों मजाक कर रही हो ना, हो सकता है कि ये तुम मन से नहीं कह रहे होगे, प्लीज़ मुझे सच सच बता दो ऐसा क्या हुआ है। पर नहीं, ये कुछ भी नहीं बताता। एंड then उसे गुड बाय कहता वहाँ से चला जाता है। वो बेचारी इधर इमोशनली हो गई थी कि इसे अचानक क्या हो गया है। मैंने तो सोचा था कि हम दोनों अब अपनी लाइफ साथ में गुजारेंगे। आंटी खुद हैरान थी कि पैन ने इसके साथ ऐसा क्यों किया। उनकी तो समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर वो खुद भी पैन से कैसे बात करे। इधर इसने फिर बोरिया बिस्तर समेट के अमेरिका जाने का प्लान बना लिया था। जिनको तो सारी बात का पता चल ही जाता है। वह पाई को तसल्ली देने के लिए आती है, पर स्टिल वो अपसेट ही थी कि आखिर पैन ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। अब बाद में हमें पता चलता है कि एक्चुअली में पैन थोंग के कहने पे ही इसे छोड़ने पे माना था। असल में इसने खुद अंकल को गिरफ्तार करने के प्लान में उससे प्रॉमिस तो लिया था कि उसके बाद तुम पाई को छोड़ दोगे, और उसने प्रॉमिस पूरा किया। बेचारे का दिल तो नहीं था, अब क्या करता। अपने किए उस फैसले पे ये तो अब पछता ही रहा था कि नहीं, मुझे ये समझ जाना चाहिए था कि पाई और पैन एक दूसरे से बहुत लव करते हैं, मैं अब क्यों इनके राह में रुकावट बनूं। चिन आंटी को कॉल करके पैन की गाड़ी का नंबर दे देता है कि उसे कहें कि वो अमेरिका ना जाए, वो अभी अभी ही यहाँ से निकला है, प्लीज़ उसे रोक ले। पर मैं जब अंदर गया ना तब तक वो वहाँ से जा चुका था, मैं तो उसे रोक नहीं पाया, अब आप ही कुछ कर सकते हैं। इसे तो अब वो पता चला था कि पैन ने ही ग्रैंडपा वाला हाउस बाय किया था। ये थोंग को पैन को रोकने के लिए अपने साथ चलने को बोलती है कि ये ना हो कि बहुत लेट हो जाए। दोनों को टेंशन तो थी कि वो कहीं हमारे हाथों से निकल ही ना जाए। इसे जब पैन की गाड़ी नज़र आती है ना तो ये बाहर ही निकल के उसे बुलाने ही लगी थी। इसके बाद नेक्स्ट हमें घर का ही सीन दिखाया जाता है। थोंग ने फा को शादी के लिए प्रपोज़ कर दिया था कि इतने अरसे में मुझे पता चला है कि मैं तुमसे बहुत ही लव करने लगा हूँ। वो खुश हो जाती है, उसकी भला कहाँ ना हो सकती थी, वो तो हमेशा से ही इसके साथ अपनी लाइफ बिताना चाहती थी। पैन पाई के पास ही आ गया था, वो तो अमेरिका गया ही नहीं, भला वो इसे छोड़ के उधर क्यों जाता। ये दोनों भी अपनी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं और फिर इसी के साथ ही इस ड्रामे की एंडिंग हो जाती है। Thank you for watching. So guys, आप लोगों को ये ड्रामा कैसे लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। एंड साथ ही साथ अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक भी कर दिया करें। सो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में न्यू कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड अपना ख्याल रखना। Thank you.